हेलो एवरीवन, उम्मीद करता हूँ आप लोग बहुत बढ़िया होंगे। तो आज मैं एक नई वीडियो। तो गाइस आज की वीडियो होने वाली है Hyundai Exter की एसेसरीज के ऊपर। तो मैंने कुछ इसमें आफ्टर मार्केट एसेसरीज लगवाई है, क्या लगवाई है, क्या कॉस्टिंग पड़ी है और कैसी फिटिंग आई है उन चीजों की, तो वो सब कवर होने वाला है इस वीडियो में। तो गाइस आइए करते हैं वीडियो को स्टार्ट। तो गाइस एक चीज मैं सबसे पहले आपको बताना चाहता हूँ कि मैं जब भी आफ्टर मार्केट एसेसरीज लेता हूँ या जब भी अपनी गाड़ी लेता हूँ तो मैं ये सोच के गाड़ी लेता हूँ कि मुझे आफ्टर मार्केट काम जिसमें कि वायरिंग इन्वॉल्व हो, जिससे कि मेरी वारंटी वॉइड हो, वो काम मैं ना करवाऊं। तो अभी भी मैंने जो काम करवाया है वो ऐसा काम करवाया है जिससे कि मेरी वारंटी वॉइड ना हो, कोई भी वायरिंग छेड़छाड़ ना हो, जिससे कि जो ओरिजिनलिटी है गाड़ी की वो कभी भी हैम्पर ना हो। क्योंकि जब भी आप अपनी वारंटी क्लेम लेने जाओ या कुछ भी लेने जाओ या कुछ भी इशू आपको गाड़ी में लगता है तो कंपनी आपको ये ना बोले कि आपने ये काम करवाया इस वजह से आपकी गाड़ी की वारंटी वॉइड हो गई या इस वजह से आपको कोई दिक्कत आ रही है। तो मैं ये प्रेफर करता हूँ और मैं आपको भी यही सजेस्ट करता हूँ कि देखो आप छः सात लाख रुपए मिनिमम एक गाड़ी लेने जाओगे तो आज के टाइम पे छः सात लाख रुपए आपको लगाने पड़ेंगे। और छः सात लाख रुपए लगाने के बाद अगर आपको कोई ये कह दे कि यार आपने ये काम करवाया इसकी वजह से दिक्कत आ गई, हम आपकी वारंटी में कवर नहीं करेंगे, कुछ भी कोई भी रीजन हो, तो उसकी वजह से आपको उस टाइम बहुत ही ज्यादा बुरा लगने वाला है। तो मैं बस ये सजेस्ट करता हूँ कि आप जब भी अपनी गाड़ी में कोई काम करवाएं तो प्लीज ये चीजें देखें कि आफ्टर मार्केट काम करवाने से, जैसे आपने म्यूजिक प्लेयर या स्पीकर जो भी हुआ, अगर मैं अभी इस गाड़ी में स्पीकर अपग्रेड भी करवाऊंगा ना तो मैं इसमें मतलब जो ऑलरेडी वायरिंग डली है उसी वायरिंग के आगे खाली कंपोनेंट कंपोनेंट या स्पीकर चेंज करवा दूंगा, उसके अलावा मैं कुछ नहीं करवाने वाला। अगर मैं इन फ्यूचर कभी सोचता हूँ करवाने की, जब क्योंकि डाउन the line चार पाँच साल बाद आप वही साउंड सुन के बोर हो जाते हो, तो उससे अपग्रेड पाने के लिए अगर मैं कराता हूँ तो मैं यही प्रेफर करूंगा कि मेरे खाली कंपोनेंट हटे और नए कंपोनेंट लग जाए, कोई भी ओरिजिनल वायरिंग के साथ छेड़छाड़ ना हो। क्योंकि जो कंपनी फिटेड चीज आती है और जो हमेशा आप आफ्टर मार्केट करवाओगे उसमें हमेशा फर्क आएगा ही आएगा। तो अब मैं आपको एसेसरीज दिखाता हूँ कि मैंने क्या क्या लगवाई है। तो गाइस मैंने जो अपनी गाड़ी में मॉडल लिया था वो लिया था एस एक्स, जिसमें कि आपको स्टीयरिंग रैप नहीं मिलता। तो मैंने बिल्कुल जो ओ ई एम फिनिश वाला स्टीयरिंग रैप आता है मैंने ये इसमें करवाया था, ये आप देख सकते हैं। तो इसमें मैंने वाइट स्टिचिंग लगाई थी कि ये जो ग्रेश सा शेड है ना इससे ये मैच हो जाए। और आप ये इसकी फिटिंग देख सकते हो, तो इसमें कोई भी आपका देखो वारंटी कोई भी वैसी चीज़ छेड़छाड़ नहीं हुई है और ये मैंने इसमें लगवाया। दूसरी चीज़ जो मैंने इस गाड़ी में करवाया था वो था, जो सबसे ज़्यादा मिसिंग था वो था Armrest. Armrest आप देखो ये कि बिल्कुल ऐसे नहीं हिलने पे आवाज़ नहीं कर रहा, कुछ नहीं कर रहा। और इवन जब आप ये खोलते हो तो इसमें आपको थोड़ा सा स्पेस मिल जाता है। देखो ये चाबी रख रहा हूँ मैं, इस आपका स्पेस आपको देखने को मिल जाएगा, मतलब अच्छा खासा इसमें सामान आ जाएगा। और ये जो है इसमें कुशन भी आप देखो जब हाथ रख रहे हो, मुझे पता है इन फ्यूचर थोड़े टाइम में ये कुशन इसका थोड़ा बैठने लगेगा, बट ये कि कुछ ज़्यादा कॉस्टली नहीं था तो मैंने लगवा लिया, क्योंकि अब मेरी ऑटोमेटिक है, ऑटोमेटिक के साथ Armrest होना तो बहुत ही बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी है, तो इस वजह से मैंने इसमें ये आपका लगवाया था। अब तीसरी चीज़ जो मैंने करवाई है वो है ये मैट्स। ये आपको दिख रहे होंगे, ये GFX के Mats आते हैं, आपको दिख रहा होगा GFX की ब्रांडिंग मिलती है। और ये आपको यहाँ पे आपको देखने को मिल रहा होगा। और मैं पीछे भी जाके आपको एक बार दिखा देता हूँ पीछे आपको क्या मिलता है।
तो पीछे आपको भी, पीछे भी ये देखिए, ये GFX वाले मैट्स, मतलब इनकी जो फिट एंड फिनिश है ना और जो क्वालिटी है that is too good, too good. और इसकी फिटिंग देखिए आप, ये मतलब कटिंग देखिए एकदम बराबर, हर पॉइंट पे इसकी कटिंग इस लेवल की की गई है कि आपको लगेगा नहीं कि ये मतलब आफ्टर मार्केट कोई चीज़ है, इतनी गजब फिटिंग इसकी आती है। और इसमें मतलब फ़ायदा पता है क्या है कि आपका जब भी कोई भी कचरा होगा वो इसी में रह जाता है, तो आपको बस इसको वॉश करवाना है और ये हो जाएगा। और ये सूख भी जल्दी जाता है, कपड़े से पोंछो सूख जाएंगे। बाकी जो वो 7D mats आते हैं उसके ऊपर मैंने एक वीडियो बनाई थी, क्योंकि मैंने, मैं वो क्यों नहीं प्रेफर करता हूँ उसका रीज़न भी मैंने बनाया था, वो आई बटन में मिल जाएगी। मुझे 7D mats इतने खास कुछ पसंद नहीं आए। ये वाले मैट्स ऐसे हैं, ये लॉन्ग टर्म है, कितने भी यूज़ करो चलाओ कोई दिक्कत नहीं है। उसमें क्या है ना, वो धागे उसके निकल जाते हैं और वो जब धागे निकल जाते हैं तो वो काफ़ी बुरे लगते हैं। क्या पीछे Armrest की फिटिंग देख सकते हो, देखो ये Armrest क्या है ना, ये आपका मतलब लकड़ी वाला है, इसे आप आगे पीछे ऐसे कर सकते हो। तो जहाँ आपको अपने आगे कंफर्टेबल पोजीशन लग रही है उस हिसाब से देख सकते हो। और ये बाकी हिंज है इसको ओपन ओपन करने के लिए, तो मतलब इसकी पोजीशन ऐसे सेट हो गई है कि अब ऐसा नहीं लगेगा कि आपको ना आपका एसी ब्लॉक हो रहा है। तो ये आगे हो गया है और दो मतलब हल्का सा हाथ इधर आ जाता है इधर आ जाता है, तो दोनों चीज़ें कवर हो जाती है। तो ये एक Armrest थी। तो जितनी एसेसरीज मैंने आपको ये बताई वो ये है। और Pricing ना आपको वीडियो के एंड में मिलेगा, मैं अभी सबकी Pricing बताऊंगा। पहला तो हो गया आपने लगाया ये स्टीयरिंग रैप करवाया है, जो कि जैसा OEM finish आता है अपने को वैसे ही चाहिए था। हमने बाकी इसमें मैट लगवाए हैं, Armrest लगवाए हैं, ये GFX वाले मैट्स हैं। तो अगर आप गूगल वूगल करोगे और अमेज़न पे देखोगे ना तो ये GFX mats आपको मिल जाएंगे। बाकी मैं अगर अमेज़न का लिंक वगैरह मिलेगा तो डिस्क्रिप्शन में डाल दूंगा इन सारी एसेसरीज़ का भी जो भी मुझे मिलता है। और बाकी फिर हमने क्या करवाया है, ये मैंने लाइट्स चेंज करवाई हैं, ये वाइट करा दी हमने, ये लाइट्स वाइट करा दी, और हमने आगे की लाइट्स भी अपग्रेड कराई क्योंकि मुझे हाईवे पे उसका थ्रो इतना खा, अच्छा खासा नहीं लग रहा था, तो हमने आगे एलईडी सेटअप लगवाया है। तो वो देखने के लिए हम अब आपको मैं रात की तरफ लेके चलता हूँ, मतलब रात में कैसा सेटअप है वो मैं आपको दिखाता हूँ। बट अभी दिन में भी वो लाइट्स जल रही होंगी तो मैं एक बार आपको दिखा भी देता हूँ कि वाइट लाइट्स कैसी देखने को मिल रही हैं। और आगे देखो प्रोजेक्टर में लगने के बाद तो आपको दिखेंगी नहीं। अभी ये क्या है, लॉक है, लॉक करा और ये मैंने अनलॉक कर दी, तो ये आप देख सकते हो ये एलईडी सेटअप लग गया है और प्रोजेक्टर के साथ ये बढ़िया चलता है, मतलब throw is too good. But आगे अभी आपको देखने को नहीं मिलेगा, मतलब आगे आपको अभी नहीं पता लग रहा होगा, बट रात में मैं आपको अभी लेके चलता हूँ, फिर मैं आपको बताता हूँ। पर मैं आप लोगों को ना एक बार थ्रो दिखा देता हूँ भाई हेडलाइट का कैसा किस लेवल का थ्रो। देखो ये खाली अभी चल रही है डीआरएल है ना, और मैं अब डीआरएल कर देता हूँ बंद, ये बिल्कुल अंधेरा हो गया, ठीक है। अब मैंने जलाई ये फर्स्ट लेवल, ये डीआरएल जली है, ये अपनी अब लाइट जल गई जो अपने अपग्रेड की है। अब आप ये देखो ये लो बीम है, ठीक है, ये हाई बीम है, ये लो बीम है, ये हाई बीम है, लो बीम हाई बीम बंद, देख रहे हो आप। तो इस लेवल का थ्रो अब इसमें हो गया है। बाकी आगे से भी मैं आपको एक बार दिखा देता हूँ। देखो ये कुछ थ्रो आ रहा है, अगर आप आगे देखोगे, और ये पूरा नीचे है, ऐसे नहीं है कि ये ऊपर की तरफ जा रहा हूँ, नीचे है तो किसी की आंख में भी नहीं लगेगा। तो वो लोगों को बहुत कंसर्न रहता है ना कि भाई एलईडी है आप किसी के मुंह पे लगेगी, तो ये ऑलरेडी कंपनी सेटअप है जो प्रोजेक्टर्स आए हैं, बाहर से कुछ करवाया नहीं है, तो ये ऐसा नहीं है कि ये आपको ऊपर लगेगा। तो अब ये आ गए हैं हम, आप देख रहे हैं एक रेड लाइट पे मैं खड़ा हूँ। अब आपको डिफरेंस समझ आएगा। देखो ये लाइट बंद है, है ना, ये लाइट पूरी चालू, और ये अब हाई बीम। तो पहले जो लाइट का थ्रो था ना, that was मतलब बहुत ही बेकार, मतलब बिल्कुल कुछ भी नहीं दिखता था। मतलब मैं कितनी ही कोशिश कर लूँ, कुछ भी कर लूँ, मतलब हाईवे पे उसका थ्रो इतना खराब था, और हाई बीम पे करने के बाद तो कुछ फर्क सा ही नहीं आ रहा था। और फॉग लैम्प तो उसमें वैसे ही मिसिंग है, तो इस वजह से मुझे अपग्रेड करना पड़ा, क्योंकि मैंने आज तक वैसे कभी भी अपनी गाड़ियों में हेडलाइट अपग्रेड नहीं करी, बट इसमें मुझे इतनी ज़रूरत लग रही थी, इतनी ज़रूरत लग रही थी कि मैं एक बार, एक ही बार इसे अभी तक हाईवे पे लेके गया हूँ और उसमें ऐसी परेशान हो गई, और मैंने आते ही सबसे पहले इसमें हेडलाइट बदलवाई, नहीं तो मेरा कोई प्लान नहीं था अपग्रेड कराने का। बाकी मैंने अंदर की लाइट्स भी अपग्रेड कराई है, वो मैं आपको दिखाता हूँ। ये देखो, ये आती थी पहले येलो, प्रॉपर येलो, अब ये हो गई है वाइट। और अब आप इसके अंदर ना गाड़ी के अंदर उजाला देखो, ये देखो वन एक्स पे करता हूँ एक बार, अब आप अंदर उजाला देखना, ये बिल्कुल अंधेरा है। और ये पीछे भी मैंने यही अपग्रेड करा दिया, मतलब वाइट लाइट्स, मतलब अब जब मैं वाइट करा रहा था मैंने सोचा कि अंदर बाहर दोनों ही करा लूँ, तो ये चीज़ और अब रात में मैं आपको दिखाना चाहता था कि कैसा लगता है। और अगर आप गाड़ी के बाहर हो, बाहर से कैसा व्यू कुछ आता है आप वो देख सकते हो। ये देखो, ये आप देख रहे हो, ऐसा कुछ आपको नेक्स्ट लेवल का, मतलब गजब लेवल का, मतलब ब्राइट हो गया अंदर, मतलब जो पहले अंधेरा अंधेरा लगता था ना, वो प्रॉब्लम अपनी हो गई है अच्छे तरीके से सॉर्ट। तो अब बात कर लेते हैं Pricing की। देखो सबसे पहले मैंने जो गाड़ी में काम करवाया था वो तो ये आपका स्टीयरिंग रैप वाला। देखो किसी की प्राइस ऐसा हो सकता है कि मैंने जहाँ से कराया थोड़ा एक्सपेंसिव हो सकता है, या आप जहाँ से करवा रहे हो वहाँ थोड़ा एक्सपेंसिव है, तो वो सौ दो सौ रुपये का देखो फर्क आता ही रहेगा। और बाकी मुझे डोर वाइजर्स भी लगवाने थे जो यहाँ पे लगते हैं ना आपके रेन गार्ड, और नीचे भी लगवाने थे, और SunShade लेने थे वो, बट मार्केट में भी कहीं भी अवेलेबल नहीं। मैंने हर जगह पता कर लिया, करोल बाग पता कर लिया, नोएडा सेक्टर सोलह की कार मार्केट पता कर ली, मतलब वो मिल ही नहीं रहे हैं मतलब। और मैंने कश्मीरी गेट पता कर लिया, वहाँ भी नहीं मिल रहे हैं। ये आपको लोकल मिल जाएंगे, बट मुझे गैलियो के ही लेने हैं, तो इसका मैं वेट कर रहा हूँ। अगर वो जैसे ही आ जाएंगे या जब तक मैं वीडियो डाल रहा हूँ तब तक भी मुझे मिल गए तो मैं वो पार्ट इसमें आपको ऐड कर दूंगा। बाकी मैं कॉस्टिंग बताता हूँ। ये जो कॉस्टिंग है, जो आपको आपको ये जो मिल रहा है ना ओ एम फिनिश वाला लेदर रैप, ये मुझे हज़ार रुपये का पड़ा था। ये मुझे साढ़े सात सौ रुपये का पड़ा था। आगे जो लाइट्स डली हैं वो है Blaunpaunkt की, मैं उसका जो भी वो है ना मतलब पर्चा वगैरह या और अमेजोन का लिंक वो डिस्क्रिप्शन में डाल दूंगा। आगे जो लाइट्स लगी है और जो डब्बे की फोटो है वो आपको देखने को मिल रही होगी साथ साथ, वो मुझे पचपन सौ रुपये की पड़ी थी। तो हज़ार, साढ़े सात सौ, पचपन सौ रुपये। और ये पूरी लाइट्स मिला के, ये, ये लाइट्स भी मैंने ऐसी कोई जो भी आपका छोटे मोटे बल्ब होता है वैसे नहीं लगवाया था, ये भी मैंने Blaunpaunkt के लगवाए हैं इसमें ब्रांडेड, जिससे कि मतलब थ्रो अच्छा रहा। ये मुझे ये चीज़ चीज़ चाहिए कि ये एक दिन में ख़राब हो जाए, दो दिन में ख़राब हो जाए। और आगे जो हेडलाइट्स लगी है ना उसकी भी वारंटी है आपकी दो साल की रिप्लेसमेंट। अगर दो साल में वो ख़राब होते हैं तो वो ऑन the spot replacement है कि अगर उनके पास स्टॉक हो तो आपको मिल जाएगा, नहीं तो एक या दो दिन में वो ऑर्डर करके मंगवा देंगे। बाकी ये दो लाइट्स लगी है अपनी, ये लगी है, तो ये मुझे चार सौ रुपये की पड़ी थी दोनों मिला के, मतलब आगे की है, मतलब टोटल तीन लाइट, तो पचपन सौ, चार सौ, फिफ्टी नाइन हंड्रेड, हज़ार रुपये, साढ़े सात सौ रुपये। और ये मैट मैंने आ, मतलब कश्मीरी गेट से लिए थे, तो ये मुझे तेईस सौ पचास के मिले थे। ये अभी सेक्टर सोलह कार मार्केट में अवेलेबल नहीं थे, ना ही कश्मीर मतलब करोल बाग में थे। ये एक होलसेलर थे, उनके पास मुझे मिले थे बड़ी मुश्किल से, मतलब ढूंढ ढांड के मैंने गूगल पे करा था, उसके बाद ही मिले मिले। तो ये तेईस सौ पचास रुपये के पड़े हैं मुझे मैट। और इसका अगर मैं आपको डब्बा दिखाऊं और उस पर अगर मैं इसकी Pricing भी दिखाऊंगा ना, वो मैंने डब्बा इसलिए बस रखा हुआ है कि आपको एक बार दिखा सकूँ।
तो इसकी pricing आप देख सकते हो, यहाँ पे लिखी है पैंतालीस सौ। बाकी आप इसकी मैन्युफैक्चरिंग देख सकते हो, ये twenty three eight twenty twenty three के हैं, तो मतलब अभी ज़्यादा पुराने हैं नहीं, और ये भी जस्ट सितंबर चालू हुआ है। तो ये कुछ चीज़ें हैं जो मैंने Mats लगवाई, तेईस सौ, हज़ार, साढ़े सात सौ, पचपन सौ और चार सौ। तो इतने रुपये की मैंने ये चीज़ें लगवाई हैं इसमें, और कुछ मेजर अपग्रेड नहीं कराया। और कुछ चीज़ें मैंने लगवाई हैं, डोर वाइजर, SunShade जो मैंने आपको बताया, अगर वो मुझे मिलता है तो मैं डाल दूंगा, और जब भी लगवाता हूँ तो आगे आने वाली किसी ना किसी वीडियो में अपेंड कर दूंगा और आपको बता दूंगा, और लिंक डिस्क्रिप्शन में डाल दूंगा। तो गाइस यही कुछ था इस वीडियो में जो मुझे आप लोगों को बताना था। मुझे एसेसरी शेयर करनी थी, मैंने क्या ली। देखो मैं आफ्टर मार्केट ऐसी चीज़ें नहीं प्रेफर करता जहाँ पे आपकी वायरिंग से छेड़छाड़ हो, जिससे कि आपकी वारंटी वॉइड हो। मैंने खाली वही चीज़ कराई जिसकी वजह से वारंटी वॉइड ना हो। और जो आगे जो इवन जो बल्ब लगा है ना आपका, वो भी क्या है, खाली बल्ब निकलता है, लग जाता है, और उसके अलावा कुछ नहीं होता, कोई भी वायरिंग एक्स्ट्रा रिले विले कुछ नहीं लगानी पड़ती। तो यही चीज़ थी। तो गाइस इस वीडियो के लिए था, उम्मीद करता हूँ वीडियो को पसंद आए। पसंद आए तो प्लीज वीडियो को लाइक, शेयर, चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा, और बेल आइकन जरूर दबाएगा जिससे आपको नोटिफिकेशन सबसे पहले। तो गाइस मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।